Reasoning का क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पर हमें इस क्वेश्चन मार्क की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। यहाँ पर जो रिलेशनशिप पाँच और थर्टी फाइव में है, सेम वही रिलेशनशिप थर्टीन और क्वेश्चन मार्क में है। तो चलिए दोस्तों हम रिलेशनशिप फाइंड आउट करते हैं और देखते हैं पाँच से पैंतीस कैसे ला सकते हैं। दोस्तों अगर पाँच में हम सात से मल्टीप्लाई कर दें तो ये हमारा थर्टी फाइव आ जाएगा। सेम यही लॉजिक हम यहाँ पर थर्टीन के साथ अप्लाई करते हैं। थर्टीन में सात से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आएगा ये नाइन्टी वन, लेकिन 91 हमारे किसी भी ऑप्शन में नहीं दे रखा है। अब दोस्तों हम दूसरा लॉजिक देखते हैं। यहाँ पर पाँच का अगर स्क्वायर कर दें प्लस फाइव इंटू टू कर दें तो ये हमारा आ जाएगा थर्टी फाइव। सेम लॉजिक दोस्तों हमें थर्टीन के साथ अप्लाई करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा हमारा थर्टीन का स्क्वायर प्लस थर्टीन इंटू टू, ये आ जाएगा दोस्तों हमारा वन नाइन्टी फाइव, और वन नाइन्टी फाइव हमारे डी ऑप्शन में दे रखा है, तो हमारा करेक्ट आंसर हो गया डी।